महिला एवं बाल विकाज विभाग उत्तर प्रदेश आठवातल जवाहर भवन लकनों कन्या सुमंगला यूजना नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अमित कुस्वाहा एटूजेट जानो चैनल में आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कन्या सुमंगला यूजना का जो आफलाइन फार्म है वो आपके सामने है और या आपको भरना सुनस्चित है क्योंकि इसको भरने से आपके लड़कियों को बहुत ही ज़्यादा होने वाला है अगर आप मेरे चैनल पर नए है और अभी तक आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लाल कलर की बटन है उसको दबा दीजिये और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिये ताकि मेरी नई सी नई वीडियो और नई सी नई जानकारी मैं आप तक प अगर आपको ना मालूम हो तो आप जाकर वहां से फॉर्म लेकर जमा कर सकते हैं और अपने बच्चियों का भला कर सकते हैं तो मैं आपको बताना चाहूंगा यहां आप देख सकते हैं यहां है फोटो जो की बालिका के साथ अवेदन का नवीनतम पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करें यहां फोटो जो लगेगी और यहां आप देख रहे हैं कि बालिका के पंजिकरण है तु सभी संगलंकों को साथ सत्यापित्वा पूर्ण रूप से भरे गए फार्म ही स्विकार किये जाएंगे अब आप यहां देख रहे हैं कि यहां पास सब एक्दम यानि संख्या भरें पंजिकरण रसीद अपलोड संगलं करें पहली बार अवेदन करने पर निम्न विकल्प आएंगे जो कि इस तरह हैं आवेदक का नाम यहां भरा जाएगा आवेदन का बालिका के साथ क्या संबंध है माता है कि पिता है या भी भावक यहां पास्टिक किया ज देखनें बालिका का नाम हिंदी में लिख दीजिए बालिका का नाम इंगलिस में अब इसमें जो उनकी आईडी लगेगी कार्ड फोटो पहचान पत्र जन्म प्रमाल पत्र और विद्यालय सैटिफिकेट के अनुरूप लिखें यह आपको ना समाझ में आता हो विद्यालय लिखें के सैटिफिकेट अनुरूप लिखें यहां है जन्म तिथी जन्मस्थान जिला एगांप जो भी हो अब बालिका की माता का नाम बालिका के पिता का नाम और अभी भावाक का नाम क्या विद्याल लाभारती का परिवार उत्तर प्रदेश का निवासी है जो कि मैं अ वीडियो अफ यह फॉर्म को बना रहा हूं मैं हां विच्टिक करूंगा और अपना आप इस्थाई पता यहां पास अप्लोड कर दीजिए यह लिग दीजिए पिन कोड आपके गाउं का है जो उसको यहां डाल दीजिए और इसके साथ में जो आईडी लगेगी वो इसमें आप ध्यान से पढ़ लिजिए और नहीं तो आप मेरे वीडियो में जो आवाज में बोल रहा हूं उसको आप ध्यान से सुनिए प्रमार पत्र हेतू, रासन कार्ड, अधार कार्ड, वोटर आईडी कार्ड, ड्राइवरिंग लेसंस, पासपोर्ट, जीवन भीमा, पालिसी, गैस कनेक्शन बुक, विद्धुद बिल, जलकर रसीद, ग्रकर रसीद, टेलीफोन बिल या बैंक पासबुक में से कोई एक संल अपलोड करें, यानि कि इस फॉर्म के साथ में इतने जितने भी इसमें आईडियां दी गई है, यह सब इसमें कोई एक हो, उसमें आप अपलोड करेंगे, वर्तमान पता, यानि इसमें आप जहां रहे रहे हैं, और वहां का पिन कोड, अब देखिए, जो परिवार की आई है, वियो वार्षी का 3,00,000 से कम होनी चाहिए, यानि आप 3,00,000 से कम होगा, तभी आप इस फॉर्म को भर पाएंगे, नहीं तो आप एक अच्छे से परिवार में आएंगे, और ये फॉर्म को भर नहीं पाएंगे, परिवार में बच्चों की संख्या सिर्फ 2 या 2 से कम हो अगर दो है तो सही का निसान अगर दो से अधीक दो से कम है तो नहीं पार अब इसमें आप देगे जन्म प्रमारपत्र पंजिगरित संख्या जन्म प्रमारपत्र जारी करता के वित्रण संस्थागत प्रस्ताव अस्पताल नर्सिंग होम स्वास्त केंद्र और एंबुलेंस जैसा भी अपने एनिकी हुआ हो अपके साथ और यात्रा के दौरान या अन्य किसी अकास्मिक परिस्तित्यों में ये तो फियाल ऐसे ही दिया गए जो कि इसमें त्व्टिक करना है घर अन्य किसी स्थान पर प्रतिकिन नर्सिग आप इसमें देखें निम्रीक अभी लेएक प्रमार्पत्र का संगलगान अप्लोड करने और लागू हो जन्म प्रमार्पत्र और सपत पत्र संसागत प्रस्ताव पंजी क्रण्ड MTCTS का प्रमार पत्र मास्वास्त विभाग में बहुत सारे चीजे इसमें दिया हुआ है बालिका के पूर्ण टीका क्रण्ड का वित्रन चार्ट यह सब फिराल उन्हीं का कारण जो टीका क्रण्ड भरे हुए हैं आप देख रहे मैं आपको फॉर्म पूरा दिखा दे रहा हूँ आप देख लिजे dile़ हे इसाप पूरा काम बवन्हें भरने का स्वास्थ केंद्र का जहां पासस से और यह ऐई फॉर्म को लिजेगा यह वहीं भरा जाएगा पूरा अब इसमें मैं आपको इसी में में चीज दिखा दे रहा हूँ जो आपको भरना है कोड में यदि लागू हो सरकार गर साहता प्राप्त कुछ नहीं मानता प्राप्त नहीं अब देखें बालिका का अधार नंबर भरें यदि उपलब्द हो अगर आपने अधार काड़ बनवाया है बालिका का तो यहां से आप डाल सकते हैं निता छोड़ दीजे अब देखें निन दस्ता वेज प्रमाण पत्र संगल अप्लोड करें बालिका का निनतम फोटो यह है तो अब अधार वहिए अगर बालिका आपके प्रवेस करते हैं तो इसमें यह सब पुरा दिया हुआ है आप देख सकते हैं अगर आपने अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लेज वीडियो को लाइक कर दीजिए मैं आपको अगले page पर चलता हूं दिखाता हूं यह तीजरे numbers form है यहाँ आप अपने बालिका का नाम पिता का नाम यह माता का नाम मैं नीमासूस धाई पता पता यहाँ भर दीजे मेरी परिवार मेरी पत्नि यह माता पिता का नाम बालिका ये बहन भाई कितने भाई बहन है बाई बहन का नाम परिवार में कुल बच्चों की संख्या में परिवार की वार्षी आय तीन लाग से कम है लाग से अधिक नहीं है बालिका का नाम संबंध मेरी जन्मतिती जन्मस्थान और उम्र बालिका के वर्तमान में स्रिणी ज और सपती के अस्ताक्चड या बाय हाथ के अंगोठे का निजान नाम और पता यह हाँ आप देख रहे हैं यह यहां दिया हुआ है यह है जो कि पूरा यह खतम हो गया है पूरा फॉर्म जो कि आपके सामने है मैंने आपको पूरा दिखा दिया हूँ इसमें जो कुछ और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ यह कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि मैं आपको चीज और दिखाता हूँ यह है कि पॉर्म का दूसरा प्रणूप देखिए 33 स्रेणी में बालिका एक वर्ष तक के पूर्ण ठीका क्रण के उपरांत एक हजार रुपए मुस्त आवेधन प्राप्त 33 स्रेणी में कच्छा प्रतम में बालिका के प्रवेश उपरांत दो हजार का मुस्त 45 स्रेणी में कच्छा आठवी में बालिका के प्रवेश के उपरांत दो हजार मुस्त 55 स्रेणी में कच्छा नवी में बालिका के प्रवेश के उपरांत तीन हजार एक मुस्त पश्टम स्रणी ऐसी बालिकाई जीने कच्छा बारवी उत्रिन करके इसनातक डिग्रिया कम से कम दो वर्स डिपलोमा कोर्स में प्रवेश हो लिये हूँ उनको पाँच हजार रुपए आप देख रहे हैं आप ऐसा मैं आपको यह वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि आपके स्वास्त केंद्र करीबी स्वास्त केंद्रिया अपनी आसा से आप संपर कीजिए उनसे बोलिये कन्या सुमंगला योजना का फॉर्म जो आफ लाइन आया हुआ यदि आप आउनलाइन नहीं कर सकते हैं तो इसको आप और आफ लाइन भी कर सकते हैं और पंजीकृत कराके अपनी बालिका का भविष्या बना सकते हैं जो कि हमारे जब भार बन लगनव की उजना को निकाला गया था आप देख रहे हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक और सेयर जरूर कीजिए और चैनल को सस्क्राइब ना किये हो तो आप से निवेदन है कि आप चैनल को सस्क्राइब कर लिजे ताकि मेरी नई सी नई वीडियो और नया से नय अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँच सके जै हिंद जै भारत